सवाल, असंतृप्त विलयन क्या है? असंतृप्त विलयन से आप क्या समझते हैं? उदाहरण द्वारा समझिए। दोस्तों चलिए इसे हम क्रियाकलाप के द्वारा समझते हैं। मान लेते हैं कि हम एक बीकर यानी बर्तन लेते हैं। उस बर्तन में हम कुछ पानी भर लेंगे। फिर हम नमक का डब्बा लेकर आएंगे और छोटे से चम्मच के द्वारा एक एक चम्मच उस पानी में डालेंगे। साथ ही जब तक नमक पूरी तरह से ना घुल जाए हम उसमें दूसरा चम्मच नमक नहीं डालेंगे। यदि हम डालते हैं और उस घोल में और नमक घुलने की क्षमता हो या नमक का घुलना बंद न हो तो दोस्तों इस घोल को ही असंतृप्त विलयन या असंतृप्त घोल कहते हैं। परंतु उस पानी में और कुछ ही नमक घोला जा सकता है, न कि जितना चाहे उतना। उम्मीद है दोस्तों आपका अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम किताब के द्वारा दिए गए जवाब को भी देख लेते हैं। जवाब, किसी दिए हुए तापमान पर जब उस द्रव में और अधिक विलेय पदार्थ घुल सके उसे असंतृप्त घोल कहते हैं। उदाहरण, कक्ष ताप पर 50 मिलीलीटर पानी एक बीकर में लो। अब इसमें सोडियम क्लोराइड नमक थोड़ा थोड़ा करके डालो और घोल लो। ध्यान रहे कि नमक तली में न रहे। इसी प्रकार नमक डालो और हिलाओ। यदि हम डालते हैं और उस घोल में और नमक घुलने की क्षमता हो तो उसे हम असंतृप्त विलयन कहते हैं।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me.